Hello dear students, welcome to Creator Super 30। Dear students, fish और बर्ड का एक अनोखा संबंध है। बर्ड पानी के किनारे घात लगाए बैठा रहता है बहुत बार कि हम कैसे फिश को खा लें। अब जब वो फिश को ऑब्जर्व करता है तो फिश उसे जितनी गहराई में होती है उतनी गहराई में दिखाई नहीं देती है, क्योंकि यहाँ रियल डेप्थ और एपेरेंट डेप्थ का कॉन्सेप्ट आएगा। और आपको पता है कि रियल डेप्थ और एपेरेंट डेप्थ में कौन बड़ा होगा या कौन छोटा होगा, इस बात का पूरा डिपेंडेंसी इस पर है कि ऑब्जेक्ट और ऑब्जर्वर का पोजीशन कहाँ है। अगर आपका ऑब्जेक्ट डेंसर मीडियम में हो और ऑब्जर्वर रेयरर मीडियम में हो तो उस केस में रियल डेप्थ बड़ा होता है, और अगर आपका ऑब्जेक्ट रेयरर मीडियम में हो और ऑब्जर्वर डेंसर मीडियम में हो तो उस केस में जो आपका रियल डेप्थ है वो छोटा होता है, यानी उस केस में एपरेंट पोजीशन ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, आज हम बात करेंगे कि क्या Velocity के साथ भी कुछ ऐसा चक्कर है क्या, तो Velocity को हम कैसे समझेंगे एपेरेंट कंडीशन में, तो ज़रा उसमें हम बात करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का topic, apparent velocity of observer of object as seen by an observer. ठीक है, तो Apparent Velocity, जरा इस पर हम बात करते हैं। देखो अब यहाँ भी दो कंडीशन बनेंगे कि ये देखो यहाँ पे ये एक तालाब है और तालाब में ये आपके पास ये एक मछली है, ठीक है, और ये मछली यहाँ से वाई डेप्थ नीचे है और यहाँ से एच हाइट ऊपर एक बर्ड है ये, ठीक है, ये बर्ड, ये बर्ड यहाँ एयर में है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 है, और ये फिश यहाँ पानी में है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कुछ मान लो म्यू है, ठीक है, अभी वैल्यू हम नहीं लेते हैं, अभी हम सीधा म्यू के टर्म्स में रख रहे हैं, ऐसा कुछ है। और यहाँ पे ऑब्जर्वर हमारा बर्ड है, तो केस अलग-अलग हम लेंगे, एक बार बर्ड को ऑब्जर्वर बनाएंगे और एक बार फिश को ऑब्जर्वर बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ बर्ड is observer, bird हमारा ऑब्जर्वर है। ठीक है, अब देखो अगर बर्ड ऑब्जर्वर है तो ये फिश भले यहाँ है लेकिन ये थोड़ा इसको ऊपर दिखेगा, मान लो कहीं यहाँ पे दिख जाएगा, तो ये डी डैश जो कि इसका एपरेंट डेप्थ है ये कितना हो जाएगा, वाई बाई म्यू। अब ये कैसे होगा, ये सब हम पढ़ चुके हैं किसमें, रियल डेप्थ और एपरेंट डेप्थ पार्ट 1 और पार्ट 2 में। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे भी सर्च करके देखें और वहाँ से आपको ये डेरिवेशंस भी मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर हम apparent position, apparent position of fish as seen by बर्ड की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, ये देखो ये बर्ड यहाँ से एच हाइट ऊपर है और यहाँ से ये डी डैश यानी कितना वाई बाई म्यू हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, आ, ये बर्ड यहाँ से एच है और ये यहाँ से डी डैश यानी कि एच प्लस कितना वाई बाई म्यू। और इस एपरेंट पोजीशन को चलो हम एक्स से दिखा देते हैं, तो एक्स बराबर हो गया कितना h plus y upon mu. अब हमें Apparent Velocity चाहिए, तो Apparent Velocity चाहिए तो एक बार हमको टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देना होगा। तो हम लिख दें यहाँ पे differentiate, differentiate with respect to time. तो क्या हो जाएगा ये, जल्दी बताओ, D x by D T बराबर D H by D T plus one by mu D Y by D T, ठीक है, ये आ जाएगा। अब ये जो d x by D T आप देख रहे हैं ना, ये d x by D T आपका ये जो वैल्यू है यही Apparent Velocity, Apparent Velocity of fish with respect to bird है, ठीक है, Apparent Velocity of fish with respect to bird है। ध्यान रहे ये d h by D T आपको पॉजिटिव लेना है अगर बर्ड ऊपर मूव करे, और ये d y by D T भी आपको पॉजिटिव लेना है अगर ये फिश नीचे शिफ्ट करे, ठीक है। फिश अगर नीचे शिफ्ट करेगा तो वाई बढ़ेगा, तो d y by D T आपको पॉजिटिव लेना है, और अगर बर्ड ऊपर मूव कर जाए तो आपको d h by D T भी पॉजिटिव लेना है। तो आपको ध्यान रखना है कि इफ बर्ड गोज अप, ऊपर की तरफ हम ये दिखा रहे हैं अप, तो d h by D T is positive, और if fish goes down, fish goes down then d y by D T, then d y by D T is positive, ठीक है। ये आपको वैल्यू यहाँ पे रख के रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। अब हम ऐसा करते हैं कि बर्ड को ऑब्जर्वर बना के तो देख लिए, अब एक बार हम फिश को ऑब्जर्वर बनाएँगे, इसको आप नोट कर लीजिए, और अब हम फिश को ऑब्जर्वर बना के देखते हैं। देखिए अब क्या है कि यहाँ पे केस टू आ गया और केस टू में फिश इज ऑब्जर्वर। अब फिश ऑब्जर्वर है, ये देखो अब यहाँ से ये एच हाइट ऊपर ये बर्ड है और यहाँ से ये वाई डेप्थ नीचे ये फिश है यहाँ, ठीक। ये म्यू हो गया, ये एयर है, एयर का तो म्यू वन होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। चलिए अब ऐसा है तो ये बर्ड यहाँ से इस फिश को थोड़ा ऊपर दिखेगा, इसका एपरेंट पोजीशन थोड़ा ऊपर यहाँ आ जाएगा, तो ये जो यहाँ आ जाता है ये कितना हो जाता है, म्यू टाइम्स एच हो जाता है। इसका भी प्रूफ हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, हमने रियल डेप्थ और एपरेंट डेप्थ के प्रीवियस वीडियो में किया है, आप उसको देख सकते हैं वहाँ जाके, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे फिर से apparent position, Apparent position of bird as seen by fish कितना हो जाएगा ये, तो यहाँ से यहाँ ये y है और यहाँ से यहाँ ये म्यू एच है, ये कितना हो जाएगा ये y plus mu h। इसको हम x से दिखा रहे हैं अपरेंट पोजीशन को। अगेन ये पोजीशन है, हमको Velocity चाहिए, तो differentiate with respect to time, हम क्या कर रहे हैं, डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। ये वैल्यू कितना हो जाएगा, d x by d t is equal to d y by d t plus mu times d h by d t, ये वैल्यू हो जाएगा। अगेन फिर से ये d x by d t जो है ये Apparent Velocity हो जाएगा, apparent velocity of bird as seen by fish, ठीक है, ये Apparent Velocity हो जाएगा। फिर से ये d y by d t को आपको पॉजिटिव ले लेना है अगर ये नीचे जाए तो, और d h by d t को पॉजिटिव ले लेना है अगर ये बर्ड ऊपर जाए तो, ठीक है, ये रिलेशन है। अब इसी रिलेशन पे बेस्ड एक धमाकेदार सवाल देखते हैं जिसको कि यूँ चुटकियों में बनाया जा सकता है, और आप सीखिए इस क्वेश्चन को। चलिए ये सवाल है, A bird is flying up with a velocity 10 meter per second at an angle of sine inverse 3 by 5 with the horizontal. A fish in pond looks the bird when it is vertically above fish. So find apparent velocity of bird as seen by fish. ठीक है, अब ये सवाल है डियर स्टूडेंट्स। अब देखिए, अब इसमें क्या है कि यहाँ एक पॉन्ड में एक मछली है और यहाँ एक पंछी है चिड़िया, ये कुछ ऐसे उड़ रही है 10 मीटर पर सेकेंड से, और ये हॉरिजॉन्टल के साथ कुछ एंगल बना रही है थीटा। इसको मान लीजिए we Velocity से ये जा रहा है, हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा एंगल बन रहा है, और हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल है उसको कितना लिख सकते हैं, साइन इनवर्स थ्री बाई फाइव, यानी साइन थीटा का वैल्यू यहाँ पे कितना है थ्री बाई फाइव, ठीक है। साइन थीटा थ्री बाई फाइव है तो कॉस थीटा कितना हो जाएगा फोर बाई फाइव। यहाँ ट्रायंगल बना के आप चेक कर सकते हैं, ये थीटा है, ये थ्री है, ये फाइव है, तो ये कितना हो जाएगा फोर, ठीक है। चलिए अब सवाल ये उठता है कि आपको पूछा गया है Apparent Velocity of bird as seen by fish. Dear students, ये बर्ड ऐसे उड़ रहा है और ये fish in pond looks the bird when it is vertically above fish, तो ये इसको देख रहा है बर्ड को जब इसके ठीक ऊपर है, और ये यहाँ से ऐसे उड़ना शुरू कर दिया है हॉरिजॉन्टल के साथ कुछ एंगल बना करके। अब देखिए Apparent Velocity हमसे पूछा गया है, ध्यान रहे Apparent Velocity केवल वर्टिकल डायरेक्शन में चेंज होगा। ये बर्ड जब इस डायरेक्शन में से उड़ रहा है ना, तो इसके पास एक हॉरिजॉन्टल Velocity भी है और एक वर्टिकल Velocity भी है, तो हॉरिजॉन्टल Velocity में कोई चेंज नहीं आएगा अपरेंट या रियल में, ठीक है। यानी जितना रियल Velocity है उतना ही अपरेंट भी रहेगा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, केवल वर्टिकल डायरेक्शन में चेंज आता है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे ये लिख दें कि we x है ना, V x apparent A double P is equal to V x real, तो ये वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ से, तो है कितना ये Velocity, आ, आ, मतलब ये टेन और एक्स के अलोंग यानी हॉरिजॉन्टल अलोंग कितना हो जाएगा, टेन कॉस थीटा, है ना, यानी कितना हो जाएगा टेन इंटू कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से ये फोर बाई फाइव, ये कितना हो गया five into two eight metre per second, ये हो गया इसके लिए एट मीटर पर सेकेंड। और वी वाई यहाँ हम लिख रहे हैं V Y apparent is equal to, अब देखिए वाई डायरेक्शन में Apparent Velocity तो चेंज हो जाएगा। अब देखो ध्यान से देखो, ऑब्जेक्ट हमारा बर्ड है जो कि रेयरर मीडियम है और ऑब्जर्वर हमारा फिश है जो कि डेंसर मीडियम में है, तो apparent position mu times increase कर जाता था, तो यहाँ Apparent Velocity भी म्यू टाइम्स इंक्रीज कर जाएगा और ये क्या हो जाएगा म्यू टाइम्स, है ना, वी वाई, है ना, रियल, कितना हो जाएगा ये mu times V Y real. अब ध्यान रखना है वी वाई होगा कितना, म्यू कितना दिया हुआ है यहाँ पे, म्यू दिया हुआ है वाटर का फोर बाई थ्री और वी वाई रियल आपको चाहिए, तो ये टेन साइन थीटा हो जाएगा वी वाई, तो ये हो जाएगा टेन इंटू साइन थीटा, तो यानी ये वैल्यू हो जाएगी four by three into ten into sine theta का वैल्यू आपको दिया हुआ है थ्री बाई फाइव, तो यहाँ से थ्री और थ्री कैंसिल, फाइव से ये टू बार में, और ये वैल्यू कितना आ जाएगा एट मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो देखो वाई डायरेक्शन का Apparent Velocity भी एट है और एक्स डायरेक्शन का भी Apparent Velocity एट है, तो अगर हमको velocity of fish, velocity of bird as seen by fish बताना है अपेरेंटली, तो ये कितना हो जाएगा eight I cap plus eight J cap, ठीक है। तो अगर हमको कोई एपेरेंट एंगल पूछ ले तो एपेरेंट एंगल भी बताया जा सकता है डियर स्टूडेंट्स, कैसे, Y component by X component कर देंगे तो ये एपेरेंट एंगल कितना हो जाएगा, यहाँ पे एपेरेंट एंगल tan थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा वन, यानी कि थीटा बराबर कितना हो जाएगा ये फोर्टी फाइव डिग्री। तो अपेरेंटली ये फोर्टी फाइव डिग्री पर जाता हुआ दिखेगा। तो देखा आपने कितना आसानी से इस सवाल को सॉल्व किया जा सकता है। देखने में बड़ा भयंकर लग रहा है ये सवाल, लेकिन इसको ईजिली हम सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए, मुझे उम्मीद है ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छा लगा होगा। इसी तरीके के इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट को सीखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें और अपने लर्निंग को बढ़ाएं। Thank you.